शुग्रीव ने शीराम को बताया कि है रगुवीर सुनिये बाली जो है ना महान बलवान है और अत्यांत रणधीर है रणधीर का मत्तव होता है रण छेत्र को युद के छेत्र को जीत लेने वाला और फिर शुग्रीव शीराम को कहां लेके गया जहां पर वो साथ ताल के व्रिक्ष खड़े हुए है और दुन्दू भी राक्षस की हट्डिया पड़ी हुई है तो सुग्रीव कहता है जो कोई भी इन साथ ताल के पेड़ों को एक ही बांड से काट देगा समझो वो बाली का वद कर लेगा शीरागुनाथी जी देखते हैं और उने बिना ही परिश्रम के असानी से साथ के साथ पेड़ों को एक ही वांड से एक ही तीर से काट गिराते हैं कि शीरागुनाथी जी ने उने बिना ही परिश्रम के असानी से दहा दिया साथ के साथ वरिक्ष एक ही बांड से एक ही तीर से शीरागुनाथी जी ने काट दिये शीरागुनाथी का अपरीमित बल देखकर सुगरीव की प्रीती बढ़ गई सुगरीव का जो शंशय था वो दूर हो गया और उन्हें विश्वास हो गया कि प्रभू बाली का वद अवश्य कर देंगे और सुगरीव बार बार प्रभू के चरणों में सरनवाने लगे सब जुकाने लगे प्रभू को पहिचान कर सुगरीव मन ही मन बहुत हर्शित हो रहे हैं बड़े गद गद हो रहे हैं प्रसन हो रहे हैं कि उन्होंने प्रभू को पहचान लिया कि यही प्रभू मेरा बेड़ा पार करेंगे और जब ग्यान उत्पन हुआ तो सुग्रीव जी वचन बोलेगी है नात आप विक्रिपा से अब मेरा मन इस्थिर हो गया है अब मेरे लड़ ठहराव आ गया है प्रभू सुख संपत्ती परिवार और बड़ाई बड़पन सब को त्याग कर मैं आपकी सेवा करूँगा प्रभू मैं आपकी शरण में हूँ, मैं आपकी सेवा करूँगा और उसके लिए मैं अपना सुख संपत्ती परिवार और बड़पन सब तियाग दूँगा मैं सब परकार से आपकी शरण में हूँ सुगरीब जी बताते हैं कि आपके चलणों की अराधना करने वाले संत क्या कहते हैं कि ये सब, ये सब क्या? कि सुख संपत्ती परिवार और आत्म प्रशंसा ये सब राम भक्ती के विरोधी हैं सुख संपत्ती परिवार बड़ाई प्रशंसा अगर ये मन में घूमते रहेंगे तो कोई भी राम भक्ती नहीं पापाएगा राम भक्ती से विचलित रह जाएगा ये राम भक्ती के विरोधी है जगत में जितने भी शत्रू, मित्र और सुख दुख द्वंद हैं सब के सब माया रचित है पर मार्थत है ही नहीं ए श्रीराम जी कि बाली तो मेरा परम हितकारी है कि सर्थ में कह रहें सुरीव जी वात कि बाली किस का परम हितकारी है कि जिसकी कृपा से शोफ का नाश करने वाले आप मुझे मिल गए है और जिसके साथ अब स्वप्ण में लड़ाई हो तो जांगने पर भी उसे समझकर मन में संकोछ होगा कि मोझे उसकी मज़े लड़ने में संकोछ होगा मुझे प्रम्रीय लग राया और हितकरी लग राय है क्योंकि बाली की वजए मुझे आपको मिल गए ए प्रभू अब तो इस प्रकार किरपा कीजिए कि सब छोड़ कर मैं दिन राद आपका ही बजन करता रहूं सुग्रीव की ऐसी वेराग्य युक्तवानी सुनकर हलांकी ये ऐसा वेराग्य है जो छड़िक है सुग्रीव को जो वेराग्य हो रहा है ये थोड़ी देर का है हाथ में धनुझ धारण करने वाले शीराम जी मुस्कुरा कर बोले क्या बोलते हैं पबुशी राम बोलते हैं तुमने जो कुछ कहा है वे सत्य है परन्तु है सखा मेरा वचन मित्या नहीं होता अर्थाथ बाली मारा जाएगा तो भई मारा जाएगा और तो मैं राज्य जरूर मिलेगा यहाँ पर काक पुशुंड जी कहते हैं कि है पक्षियों के राजा गरूर नट के बंदर की तरशी राम जी सबको न चाते हैं वेद ऐसा कहते हैं इधर सुग्रीव ने बाली को ललकारा और बाली सुनते ही क्रोध में भरकर वैग से दोड़ पड़ा वेग से दोड़ पड़ा दोड़ते हुए बार आया लेकिन उससे पहले ही बाली की इस्क्री तारा ने चरण पकड़ कर उससे समझाया कि है नात सुनिए सुग्रीव जिन से मिले है ना वो दोनों भाई तेज और बल की सीमा है बाली की पत्नी तारा है जो बाली को समझा रही है सुग्रीव को जो बल देने वाले दो भाई है ना रामो लक्षमन वो भौत बलिशाली है भौत तेजवान है आपको पता है वे खोसलादिश कोशल जी के राजा जैश्रत जी के पत्र राम और लक्षमन ऐसे हैं कि संगराम में काल को भी जीत सकते है तो स्वामी कृपा करके सुग्रीव से लड़ने मत जाईए बाली ने कहा हे भीरू धर्पोक अपनी बीबी को क्या बोल रहे है कि हे भीरू हे धर्पोक प्रिये सुनो शीरगुनाथ जी समदर्शी है सब को एक द्रिश्टी से देखते हैं वे जो कदाचित वे मुझे मारेंगे न मैं तो सनाथ हो जाऊंगा मैं तो परंपद पार जाऊंगा मुझे नाथ मिल जाएंगे इतना अच्छा है शीरगुनाथ मुझे मार दें और मैं परंपद को पा जाऊंगा और ऐसा कहकर महान अभी मानी बाली सुगरीव को तिन के के समान जान कर चल पड़ा दोनों भिड़ गए दोनों में युद्धों ने लगा बाली ने सुगरीव को बहुत धमकाया और बहुत पीटा भईया बहुत पीटा सुग्रीव जी कमजोर थे तो कमजोर पड़ गए और बाली से पिटाई खाने लगे और जब उनसे सहाना गया घायल हो गए जगे जगे चोट लग गई तो सुग्रीव जी व्याकुल होगर वहां कर वहां से भाग गए कि सुग्रीव कि जब पिटाई होने लगी खूसा पड़ा तो खूसा पड़ने से सुगरीब जी दोड पड़े वहां से खूसे की चोट उनको वजर के समान लगी सुगरीब ने आकर कहा एक रिपालू रगुवीर ये कैसा मित्र धर्म निभाया आपने आपने मुझे उकसा कर लड़ने के लिए भेज़ दिया और आपने तीरी नी चलाया मेरी क्या वस्ता हो गई है मैंने आपने पहले ही कहा था कि बाली मेरा भाई नहीं है काल है काल तो शीराम जी क्या कहते है अनों भाईयों का एक साही रूप है एक से वस्तर पेहने हुए है एक सिह कद काटी है और मैं तुम दोनों मैं से पहचान ही नी सका कौन बाली है और कौन शुग्रीव है ऐसे में अगर मैं बान चला देता और बान तुम को लग जाता तो शुग्रीव तुम मारे जाते ये राधीरज धरके जान ही नहीं पारा, तुम दोनों भाई एक जैसे दिखते हो, एक जैसी कद काठी, एक जैसे वस्त्र, एक जैसी शकल, और ऐसा कहके, शीराम ने सुग्रीव को अपने हाथों से स्पर्श किया, सुग्रीव ने महसूस किया कि शीराम का हाथ लगने के वाद, सारा दर्द चला गया, जो दर्द हो रहा था शरीर में, वो दर्द चला गया, सारी पीडा दूर हो गई, और चोट सही हो गई, और हाथ लगने से सुग्रीव का चरीर, वज्र के समान कठोर हो गया, और सारी पीडा चले गई, तो शीराम ने पूछा, कि अब पीडा कैसी है मेरे बित्र, तो सुग्रीव ने कहा, प्रभू जैसे ही आपने हाथ लगाया, मेरी सारी पीडा चली गई, मेरा सारा दर्द खत प्रभू जैसे हो गया है, तब शीराम ने क्या करा, सुग्रीव के गलों में फूलों की माला डाल दी, पहचान के लिए, कि दोनों भाई एक चैसे दिखते हैं, तो सुग्रीव के गले में फूलों की माला डाल दी, और उसे फिर दुवारा से उत्साहित दिया, बल दिया, और बल देकर सुग्रीव को लड़ने के लिए भीजा, दोनों में पुना, अनेक प्रकार से युद हुआ बाली और सुग्रीव में, शीर गुनाती जी व्रिक्ष की आड़ से सब देख रहे थे, अब बताईए व्रिक्ष की आड़ से ही क्यों, सामने आकर क्यों नहीं मारा, क्योंकि बाली को वर्दान था, कि जो भी बाली के सामने लड़ने के लिए आता था, उसका आदी शक्ती आदा बल, बाली के पास चला जाता था, बाली की अपनी शक्ती, और सामने वाले की शक्ती उसमें आ गई, तो सामने वाला गमजोर पड़ गया, बाली और तक गत्वर तो इस वर्दान के कारण बाली के अंदर बल बढ़ जाया करता था और इसी कारण शीराम जी पेड़ के पीछे छिप कर देख रही है यूद कर रहा है सुगरीव और सुगरीव ने बहुत से छल बल किये कि तुहंत में भैमान कर फिर्दै से हार गया लड़ाई चल रही है लेकिन दिल से हिर्दै से सुगरीव हार गया हार ने लगा तो सुगरीव ने बहुत से चलवल किये लेकिन दिल से जब हार ने लगा इतने में ही प्रभुराम ने बाण चलाया और बाली के हिर्दै में बाण को तार दिया और बाली मारा गया झाल